सिंधी समुदाएं इंडिया में शरणार्थी यानि की रेफ्यूजी बन कर आया था आज सिंधी लगबग हर शेत्र में आगे हैं इनकी योगदान की हर कोई सराना करता है आईए जानते हैं सिंधी कम्यूनिटी के बारे में कुछ मज़ेदार चीज़ें इंडिया और पाकिस्तान के बटवारे के बाद हिंदू इंडिया आ रहे थे और मुस्लिम पाकिस्तान पाकिस्तान के सिंध प्रांत में हिंदू मुस्लिम के बीच बेहत भाई चारा था लेकिन बड़ती असुरक्ष्या के कारण करीब आठ लाक सिंधी हिंदूओं ने पाकिस्तान छोड़कर इंडिया में शरण लेने का कड़ा फैसला लिया पूरे इंडिया में आज 25 लाक से जाधा सिंधी है भारत में सिंधीयों की आबादी सबसे जाधा मुंबई के उल्भास नगर एरिया में है सिंधी भाषा को भारत सरकार ने 1967 में पंदरवी अफिशल लैंगविज घोशित की थी जाधातर सिंधी हिंडू हैं लेकिन कुछ सिंधी सिख धरम के सिद्धानतों को भी मानते हैं इन्हें सहजधारी कहते हैं सिंधीयों का न्यू यर यानि की चेटी चंड सबसे बड़ा त्योहार होता है ये त्योहार भगवान जूले लाल के जनम दिन पर मनाया जाता है जिन्हें वरुन देव का अफ़तार मानते हैं इस दिन सिंधी पानी को पूछते हैं चेटी चंड के अलावा अक्षेत रितिया और तीजरी के अफसर पर भी काफी जश्न मनाया जाते हैं जादातर सिंधियों का सरनेम एनाई से एंड होता है जिसका अर्थ होता है वनशज ये सरनेम्स मोस्ट भी पूर्वजों के नाम से जुड़े होते हैं जैसे गिडूमल के फैमिली का गिडवानी, महरचंद का महरचंदानी एक चीज ध्यान में रखने जैसी ये है कि कुछ सिंधि सरनेम्स जे ए से भी एंड होते हैं जैसे आहुजा और राहेजा भारत में सिंधियों ने लगबग हर फील्ड में नाम कमाया है जैसे राम जेक मलानी, इंडिया के नंबर वन लॉयर, पंका जड़वानी, वर्ल्ड फेमस बिलियर्ड और स्नूकर प्लियर, मिरंजन और सुरेंद्र हिरानन्दानी, रियल एस्टेट टाइकून्स, रनवीर सिंग भावनानी, बॉलिवूट के टॉप अक्टर्स में से एक अपने मातर भूमी की तड़प शायद कुछ सिंधियों को हुई होगी, बट उन्होंने कभी इस बात को बाधारूप नहीं बनने दिया, जब भारत ने भाषा के आधार पर नए नए राज्य बनाए जा रहे थे, इन्होंने कभी अलग राज्य की मांग या जिद नहीं की, जहां भी गए, सबके साथ गुल मिल गए, सभी सिंधियों को टेंज ओफ इंडिया का सलाम, तो दोस्तों, ये थी कुछ मसेदार बाते सिंधि कम्यूनिटी के बारे में, इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेर कीजिए, कमेंच में बताइए आपको ये वीडियो कैसी लगी, और हां, टेंज ओफ इंडिया को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, जै हिंद!